Hello and welcome everyone, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 7 का एक बहुत ही मज़ेदार और इंट्रस्टिंग सा चैप्टर जिसका नाम है चांदनी तो चांदनी चैप्टर की शुरुआत होती है अब्बु खान नाम के एक आदमी से अब्बु खान काफी ओल्ड मैं ता बुढधा सा आदमी था जो अल्मूरा नाम की जगा पर रहा करता था अब्बु खान के साथ कोई भी नहीं रहा करता था उसकी वाइफ भी नहीं रहती थी क्योंकि उसकी शादी ही नहीं हुई थी शायद तो अब्बु खान अकेले रहा करता था लेकिन अब्बु खान के कुछ कमपैनियन्स थे यानि कि कुछ साथ ही थे पता है कौन थे अब्बु खान के कमपैनियन्स वो थी बहुत सारी गोट्स अच्छा अब्बु खान की कमपैनियन गोट्स कैसे हुई देखो अब्बु कान जो था था न वो गोट्स को as a pet की तरह पाला करता था लोग तो cat और dog को पालते हैं पालतू जानवर की तरह लेकिन अब्बु कान गोट्स को पाला करते थे पैट की तरह अब्बु कान ने अपनी गोट्स का नाम भी बहुत funny funny रखा था मतलब ऐसा नाम जिसे सुनते ही आपको हसी आ जाये अब्बु खान दुफैर के समय अपनी सारी गोट्स को बाहर लेके जाये करते थे और उन्हें घास खिलगाये करते थे अब्बु खान थे वो इन गोट्स से इस तरीके से बात करते थे जैसे कोई इनसान एक बच्चे से करता है अबू खान रात के समय गोट्स के गले में रसी भांदिया करते थे जिससे वो इधर उधर कहीं ना चले जाए रसी से भांद कर गोट्स को रात के समय रखा करते थे लेकिन अबू खान बहुत जादा अनलक्की थे अब अनलकी कैसे थे एक एक करके जो भी उनकी गोट्स थी वो उस रसी को तोड़ कर अपने आपको आजाद कर लेती थी मतलब जिन गोट्स को वो भांद के सोते थे रात को वो गोट्स क्या करती थी उस रसी को किसी ना किसी तरीके से तोड लेती थी और वहां से आजाद हो जाती थी अब ये गोट्स आजाद होने के बाद जाती कहां थी देखो अब्बू खान जहाँ पर अपनी गोट्स के साथ रहा करते थे वहीं पर नजदीक में ही एक माूंटेन था तो ये जितनी भी गोट्स थी वो पास वाले माूंटेन यानि की हिल पर चली जाती थी गोट्स को आजादी बहुत पसंद थी इसलिए वो बार बार अपनी रसी तोड़ कर चली जाती थी लेकिन जब वो माउंटेन के ओपर जाती थी तो वहाँ पर उनके साथ पता है क्या होता था उस माउंटेन के ओपर रहता था एक खतरनाक सा वुल्फ और वो उन गोट्स को खा जाया करता था तो जितनी भी गोट्स अपने आपको आजात करके माउंटेन के ओपर पहुचती थी उन्हें ये वुल्फ खा जाता था अब्बू जो था वो बहुत ज़्यादा सैड हो जाता था जब भी वो देखता था कि उसकी गोट्स उसे छोड़कर चली गई अब्बू काफी ज़्यादा कन्फ्यूज भी था अब पता है कन्फ्यूज क्यो था अब्बू खान इतना ज़्यादा उस hill पर चली जाती है उस पहाड़ पर चली जाती है और वहाँ पर उनको वो वुल्फ खा जाता है तो एक तरीके से वो मौत के मुँ में अपना कदम रख देती थी goats बार बार किस वज़े से सिरफ और सिरफ आजाद होनी की वज़े से freedom की वज़े से अब्भु खान कि जब एक एक करके सारी गोट्स खतम हो जाती है मतलब चली जाती है तो अब्भु खान डिसाइड करता है कि अब से मैं कोई भी पैट नहीं रखूंगा मतलब कि गोट को as a pet up मैं नहीं रखूंगा और गोट्स को नहीं खरी दूंगा ये कोई एड नहीं है आपको एक बहुत ही important information देनी है education को easy और affordable बनाने के लिए हमने एक important step लिया है आपके लिए हमने ready करा है special content जो आपके exam में बहुत help करेगा इसमें आपको मिलेंगे chapter wise test paper, हर chapter के notes, साथ में combined test papers और priority doubt clearing इसके साथ साथ और भी बहुत सारे benefits आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 2.99 के membership prize में subscribe के साथ में join के button पे click करके आपको ये membership purchase करनी है ये prize limited time के लिए है अरे वा भया इतने कम prize में इतनी सारी चीजें मैं तो अभी member बन जाता हूँ अभू खान को कुछ समय बाद बहुत अकेलापन मैसूस होता है तो वो decide करता है के यार चलो एक goat को मैं खरीद ही लेता हूँ तो अभू खान एक young goat को खरीद के लाते हैं ठीक है और वो इस बार ये उमीद करते है के मैं इस goat का इतना ध्यान रखूँगा इसे इतना प्यार दूँगा कि ये कभी भी मुझे छोड़ कर mountain पे ना जाए अभू खान की जो ये नई goat होती है पता है ये बहुत ज़ादा friendly होती है मतलब बहुत ज़ादा अच्छा इसका वेवार होता है अभू खान के साथ ठीक है और अभू खान इसका नाम रख देते हैं चांदनी तो अब आपको समझ में आयोगा ऐसे ही उन्होंने अपनी जो बाकी की गोट थी उनका नाम अजीब अजीब सा रखा था देखा गोट का नाम चांदनी कौन रखता है तो वो अपनी गोट का नाम चांदनी रख देते हैं और जो ये गोट थी ना उसका वो बहुत ध्यान रखा करते थे अपने फ्रेंड्स की सारी स्टोरी सुनाया करते थे गोट को कुछ साल ऐसे ही बीच जाते हैं जो चान्दनी थी वो अभी भी अब्बु खान के साथ ही रह रही थी अब्बु खान को पूरा विश्वास था कि चान्दनी कभी भी उन्हें छोड़ कर नहीं जाएगी लेकिन चान्दनी के तो कुछ अलग ही इरादे थे, कुछ अलग ही plans थे, जो चांदनी थी, वो एक बार अब्बू खान के साथ पहाड के ऊपर गई थी, वहाँ पर उसने पहाड के ऊपर वाली घास खा ली थी, और पहाड के ऊपर वाली चीज़ें देख ली थी, तो उसे बहुत अच्छा लग रहा था पहाड के ऊ उससा आती है वो बोलती है कि मैं पहाड के ओपर तो जानी पारी अब से मैं ग्रास ही खाना छोड़ दूंगी जैसे हम लोगों के लिए रोटी चावल खाने की चीज़े हैं ऐसे ही जो गोट होती है उसके लिए ग्रास उसका मेन फूड होता है तो वो उसे खाना छोड़ देत दिया था और वो अब्बू खान की कोई भी बात नहीं मान रही थी अब्बू खान उसे मनाने की बहुत कोशिश कर रहे थे कि अरे खाना खालो चांदनी तुम्हारी तवित खराब हो जाएगी ऐसा लग रहा था जैसे चांदनी ने अपनी भूख ही खो दी है शी लॉस्ट चांदनी डिसाइड करती है कि मैं ना फाइनली अब्बू खान को अपने दिल का राज बता ही दूंगी तो वो फाइनली अब्बू खान को बताती है कि मैं ना हिल पे जाना चाती हूं माउंटेन पे जाना चाती हूं और अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाती अगर म खा जायेगा बहुत सारी मेरी गोट्स को वह औरेडी खा चुका है मैं तुम्हें खोना नहीं चाता चांदनी बोलती है नहीं नहीं मेरी पूर्व से लड़ाई कर लूँगी लेकिन मुझे उस हिल पे ही जाना है अब्बु खान को बहुत गुस्सा आती है उन्हें लगता है कि यार मैं इस चांदनी को इतना समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ये फिर भी नहीं समझ रही अब्बु खान एक छोटा सा जोपड़ा होता है यानि कि एक हर्ट होता है ठीक है ये देखो घर टाइप बना होता है उसके अंदर चांदनी को बंद कर देते हैं चांदनी कोशिश करती है कि कैसे ना कैसे मैं इस हर्ट से निकल जाओ फाइनली चांदनी को उस हर्ट से निकलने का रास्ता दिखता है एक पुरानी सी छोटी सी विंडो चांदनी उस विंडो से जंप करकर बाहर निकल जाती है बाई चांस अब्बू खान ने भी नोटिस नहीं किया होता कि वो विंडो अच्छे से क्लोज नहीं है इस वज़े से चांदनी वहां से निकल जाती है चांदनी फाइनली हिल की तरफ चलने लगती है जब वो हिल की तरफ आती है तो उसे ऐसा लगता है कि जैसे हिल उसका स्वागत कर रही है उसको बहुत सुन्दर लगती है जो हिल के उपर पूरी टॉल ग्रास होती है, प्लार्स होती है, विंड होती है हर चीज जो हिल के उपर थी वो बहुत जादा उसे सुन्दर लगती है ये चांदनी का एक तरीके से हैपिएस्ट डे था उसकी जिंदगी का मतलब सबसे जादा अच्छा दिन था बहुत सारी वहाँ पर और भी गोट्स होती है मतलब जो गोट होती है उनका हर्ड मतलब गोट का जुंड हो गया तो जुंड होता है वो लोग बोलते हैं चांदनी को के आजाओ हमारे साथ चलो नहीं तो तुम्हें वुल्फ खा जाएगा चांदनी बोलती है नहीं नहीं मैं तो यहीं पर रहूंगी अकेले रहूंगी वो बोलती है कि मैं अकेले रहना चाहती हूं फ्र तुरस ढलने लगा अब अजीब सी आवाज सुनाई देती है चांदनी को अजीब सी घुराने की आवाज करके अब ये जो हाउल थी मतलब ये जो अजीब सी आवाज थी ये उस डेंजरस वुल्फ की थी चांदनी बहुत ज़्यादा डर चुकी थी लेकिन वो हिम्मत नहीं आ उस वुल्फ से ब्रेवली फाइट करती है बिलकुल भी पीछे नहीं हटती मतलब ऐसा होता ना अगर कोई हमसे स्ट्रॉंग आदमी हो तो हम उसे देखकर डर जाते हैं अब जो चांदनी के कंपेर में वुल्फ था वुल्फ तो अब्वेजली बहुत स्ट्रॉंग था लेक बैटल शुरू होता है पूरी रात भर ये बैटल चलता रहता है जब सुबह का समय होता है मतलब जब सूरज उगना शुरू होता है सनराइज होता है तो देखने को मिलता है कि जमीन पर खून ही खून है ये जो खून था ये चांदनी खा था चांदनी को वुल्फ खा चु वही जीती है फाइट को तो फाल तुमें चांदनी उससे लड़ने के लिए आई थी तभी अच्छानक से एक ओल्ड बर्ड होती है जो की काफी जादा वाइज होती है वाइज मतलब समझदार होती है वो बोलती है नहीं नहीं पता है असली विनर कौन है असली विनर तो होता है इस चैप्टर का मॉरल क्या है मतलब हमें मुश्किल चीजों से मूह नहीं मोड़ना चाहिए मुश्किल चीजों से हार नहीं माननी चाहिए जैसे बहुत सारे बच्चे होंगे जिनका टेस्ट होगा या एकजाम होगा तो कुछ माक्स उतने अच्छे नाएं बट हम लोग चांदनी की तरह ब्रेव कहलाएंगे बाद में तो यह जो चैप्टर है यहीं पे खतम होता है इस चैप्टर के ओधर है जाकिर हुसेन खान आपके लिए होमवक का एक क्वेशन है that is what a misfortune came to चांदनी आफटर संसेट जब सूरज ढलने लगा था उसके बाद क्या बुरा हुआ चांदनी के साथ कमेंट सेक्शन में कमेंट करना अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए या सैंपल पेपर चाहिए अब बच्चो देखो नोट्स तो आपने चैप्टर अच्छे से समझ लिया बिना नोट्स के तो काम चल भी जाएगा बट सैंपल पेपर बहुत इंपोर्टन्ट है आपके लिए सॉल्व करना सैंपल पेपर के अंदर वो सारे इंपोर्टन्ट क्वेशन्स होते हैं जो आपके एक्जाम में आते हैं आप बड़ी क्लास में आ गए हो बुक क सारे सैंपल पेपर में मिल जाएंगे अगर आपने सैंपल पेपर अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया तो एक्जाम में फूल माकसाना आते हैं तो आपको इस चैप्टर के नोट्स और सैंपल पेपर मिल जाएंगे बट कैसे मिलेंगे सब्सक्राइब करना है उसके साथ में ज दूसरी वाली बुक है, उसके सारे नोट्स और सामपल पेपर, साथ ही में, आपको साइन्स के सारे नोट्स और सामपल पेपर, SST की जो तीनों बुक है History, Savix, Jio इन तीनों के Sample Paper और Notes तो इतनी सारी चीज़े एक Membership के प्राइज में जो कि अभी 50% डिसकाउंट पर है तो फटा फटा आप Members जरूर बनो फिर आपके लिए Membership का प्राइज सेम ही रहेगा और ये सारे Notes और Sample Paper को Solve कर गया एक्जाम में Full Marks लाओ See you in the next video, Bye Bye Till Then